Hello guys and welcome back to our YouTube channel. अगर आप लोगों को होने से पहले ही पता चल जाए कि आज मार्केट वन साइडेड मूव देगा, वोलेटाइल मूव देगा या फिर मार्केट साइडवेज मूव देगा तो कितना बेटर हो जाएगा, राइट। तो हमेशा की तरह जैसे मैं डेली लाइव आता हूँ और सिर्फ मॉर्निंग के डेढ़ घंटे में मैं आपको एग्जैक्ट डायरेक्शन, एग्जैक्ट मूव के बारे में बताता हूँ। वैसे ही आज मैंने अपने फ्री telegram Channel पे क्या अपडेट दिया था एक बार वो चेक करते हैं और फिर उसके बाद हम लोग इस मूव के पीछे का रीज़न देखते हैं, कैसे आप इसको कैप्चर कर सकते थे वो देखते हैं और फिर डिटेल में आपको समझ आ जाएगा, अगली बार से आप ऐसे बड़े मूव्स कैप्चर कर पाओगे। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख रहा होगा telegram Channel है, फ्री telegram Channel है, कितने बजे अपलोड किया था सारी चीज़ें आप ज्वाइन करके चेक कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नंबर वन रीजन कि क्यों आज मार्केट में एक बड़ा मूव आएगा और वन साइडेड मूव आएगा। सुबह सुबह 9:52 AM को ये अपडेट था। ठीक है, तो वो है market structure expects a one sided move, probability expects a one sided move, range shows a one sided move. तो तीन कंफर्मेशन यहाँ पे मैंने बता दिए थे कि जहां भी मार्केट जाएगा वन साइडेड मूव आ जाएगा। उसके बाद मैंने अपडेट किया था if you are on the right direction of market then today holding will give you a good reward, right. यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। सो, क्यों आपको मैंने ऐसा बोला था, अगर आपने बाय चांस भी किसी वन डायरेक्शन के मूव को पकड़ लिया है तो फिर बाद में आपको उसको होल्ड करना है सो that आप मैक्सिमम रिवॉर्ड ले पाओ। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे मूव आता है मार्केट, नेक्स्ट जो अपडेट आता है वो है मार्केट का नेचर क्या है। मार्केट का नेचर यहाँ पे ये है, first remove all the retailers. इस अपडेट का टाइमिंग क्या था 1:11, राइट। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो यहाँ के आसपास का, राइट। यहाँ पे आपको दिखा होगा कि पहले सभी लोगों को, बायर्स को, सेलर्स को, बायर्स को, सेलर्स को मार्केट रिमूव कर देगा। रिमूव करने के बाद मार्केट क्या करेगा, अपने ओरिजिनल डायरेक्शन में जाएगा और उसके लिए क्या है, wait for second half is the favourable for second half is favourable for such setups, right. तो सेकंड हाफ हमेशा ऐसे सेटअप्स के लिए, ऐसे प्रोबेबिलिटी के लिए फेवरेबल होता है, क्योंकि जो मार्केट का नेचर है, नंबर वन रिटेलर्स को रिमूव कर देना, पहले दिन भर रिमूव कर देगा जितने भी लोग हैं। मैं इसीलिए बोलता हूँ, मेरी एक रील बहुत ज़्यादा वायरल भी हुई है, आप लोगों ने यूट्यूब पे देखा होगा। मैंने आपको क्या बोला है कि सेकेंड हाफ में ट्रेड किया करो या फिर थोड़ा लेट ट्रेड किया करो, क्योंकि सुबह क्या मार्केट होता है, निकालने का मार्केट होता है, इसको निकाला उसको निकाला, ये वर्ड्स आपको याद रहेंगे। वन पॉइंट फाइव मिलियन से ज़्यादा उस शॉर्ट्स पे व्यूज़ है। फिर भी उसमें कुछ लोग कमेंट करते कि नहीं हम तो मॉर्निंग में ही अपडेट ट्रेड करेंगे। तो अगर आप आज मॉर्निंग में ट्रेड कर लेते हैं तो क्या आपको ये मूव कैप्चर करने मिलता? बिल्कुल भी नहीं करता, राइट। तो यहाँ तक आप लोगों को जो अपडेट है वो समझ में आ चुका होगा। ठीक है, बाकी के अपडेट्स आप सीधे TELEGRAM पे जाके चेक कर सकते हो। अभी अपन एक्चुअल में इस चार्ट पे देखेंगे कि आप लोग यहाँ पे किस तरीके का, यानी कि रीजन क्या था और कैसे इसको आपको कैप्चर करना चाहिए था। ठीक है, थर्टी डेज तक फ्री ब्रोकरेज है, लाइफ टाइम सिर्फ पंद्रह रुपये पर ट्रेड का ब्रोकरेज है। और अगर आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से ALICE BLUE में अकाउंट ओपन करते हो तो Private group में फ्री एंट्री हो जाएगी मेरी तरफ से। सो, अगर आप इक्विटी में ट्रेड करते हो या फिर आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेड करते हो तो सबसे ज़्यादा एक बिगिनर को जो चीज़ खटकती है वो है ब्रोकरेज। लोग बोलते हैं कि प्रॉफिट तो हो रहा है सर, लेकिन आधा आधा प्रॉफिट ब्रोकरेज लेके चला जा रहा है। तो आप लोग अगर ALICE BLUE पे ट्रेड करते हो तो तेरह हज़ार दो सौ रुपये से ज़्यादा हर साल का ब्रोकरेज आप सेव कर सकते हो। जो वेब प्लेटफॉर्म है ALICE BLUE का बेस्ट प्लेटफॉर्म है। तो अगर आप एक देख रहे हो, अच्छे ब्रोकर की तलाश में हो, तो आप ALICE BLUE पे अकाउंट ओपन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और अकाउंट ओपन करने के बाद मुझे व्हाट्सएप जरूर कर देना कि आपके लिंक से ओपन किया है, सो that मैं आप लोगों को जो बेनिफिट्स है वो प्रोवाइड कर पाऊँ। Thank you. Number one reason है प्रोबेबिलिटी का। देखिए पूरी मार्केट जो है, पूरा स्टॉक मार्केट जो है या फिर स्पेशली Trading जो है प्रोबेबिलिटी का गेम है। अब कैसी प्रोबेबिलिटी है, इसमें हमेशा विनिंग की भी प्रोबेबिलिटी है, इसमें हमेशा नीचे मार्केट जाएगा या ऊपर जाएगा उसकी भी प्रोबेबिलिटी होती है। क्या आज मार्केट साइडवेज रहेगा या फिर वोलेटाइल रहेगा, इसकी भी प्रोबेबिलिटी रहती है। और क्या आज मार्केट ट्रेंडिंग रहेगा, इसकी भी प्रोबेबिलिटी रहती है। तो आप लोगों को एक चीज़ ध्यान में लेना है कि ट्रेंडिंग मार्केट की प्रोबेबिलिटी कब आएगी, ठीक है। कल की वीडियो यानी कि इस दिन वाले की ये जो मार्केट कंडीशन है उस दिन मैंने जो वीडियो अपलोड की थी उस दिन मैंने आपको बताया था कि आज भी मार्केट में एक वन साइडेड मूव हो सकता है नीचे के साइड, राइट। तो उस दिन मैंने एनालिसिस बताया था। तो स्टार्टिंग से लेके यहाँ तक अपना जो मूव है, यहाँ के आसपास अपन ने एंट्री ली थी और यहाँ के आसपास अपन ने बुक किया था, राइट। तो उसके बाद जो रिवर्सल का रीजन था, या फिर आप बोल सकते हो कि क्यों यहाँ पे एग्जिट किया, इसका रीजन था लिक्विडिटी, ठीक है। अब वो रीजन को मैं नहीं यहाँ पे रिपीट करूंगा उस वीडियो में, यानी कि लास्ट वीडियो में आप इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। तो अब नंबर वन है मार्केट स्ट्रक्चर। जब भी मार्केट एक वोलाटाइल फेज में होता है या फिर किसी साइडवेज फेज में होता है या फिर मार्केट कोई वन डायरेक्शन में नहीं गया होता है, तो ऑटोमेटिकली प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है किसी भी एक डायरेक्शन में जाने की। यह हो गया number one reason. Second reason क्या है, रेंज। ये क्या है, ये एक टोटल रेंज है, राइट। अब रेंज में जब मार्केट होता है, मार्केट नीचे भी जा रहा है, ऊपर भी जा रहा है, नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे मैक्सिमम लोग सेल भी करते हैं, मैक्सिमम लोग बाय भी करते हैं, राइट। तो जहाँ पे ज़्यादा स्टॉप लॉसेस है वहाँ पे तो मार्केट ऑटोमेटिकली जाएगा। अब आप लोग इसमें एंट्री कैसे कर सकते थे इस मूव को होने से पहले, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये है अपना MASTERCOURSE का कोर्स कंटेंट, राइट। इस कंटेंट में आपको लेसन नंबर 36 में क्या दिख रहा है, ट्रेंड वाइज Trap Setup। इस वीडियो में ट्रेंड वाइज Trap Setup में एग्जैक्टली आप लोगों को इसी तरह के मूव्स को कैसे कैप्चर करना है उसके ऊपर लाइव ट्रेड लेके सिखाया हुआ है, ठीक है। अगर आप लोगों को जितने भी लोग ज्वाइन किए वो तो बेनिफिट उठाएंगे, लाइफ टाइम फ्री वीडियोज इसी तरह से उसमें अपडेट होते रहेंगे। लेकिन अब मैं आपको चार्ट्स पे बता देता हूँ कि कैसे आप लोग इस मूव को कहाँ पे एग्जैक्टली कैप्चर कर चुके होते, ठीक है। मान लेता हूँ कि आप लोगों को जब मार्केट यहाँ पे चल रहा था तो समझ में नहीं आया कि मार्केट नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, लेकिन उसका भी एक रीज़न मैं आपको बता देता हूँ कि मार्केट यहाँ पे क्या कर रहा है, सेल साइड आ रहा है, नीचे नहीं जा पा रहा है, same next day same level तक आ रहा है, नीचे नहीं जा पा रहा है, फिर नेक्स्ट डे सेम लेवल तक आ रहा है, नीचे नहीं जा पा रहा है। तो मार्केट सेलर्स को इन्वाइट कर रहा है, सेलर्स को एंट्री ट्रिगर कर रहा है, लेकिन क्या मार्केट नीचे जा पा रहा है, क्या आपको मार्केट का जो स्लोप है वो नीचे के साइड दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है। नेक्स्ट मॉर्निंग यानी कि जो नेक्स्ट डे है, आज का डे है, उसमें क्या होता है, आज के डे पे फाइव मिनट टाइम फ्रेम में मैं अगर आपको बताऊं, फाइव मिनट टाइम फ्रेम में अपने को क्या दिखता है, मार्केट यहाँ पे सिमिलर, सिमिलर कर रहा है, क्लोजिंग प्राइस को ब्रेक किया, सेलर्स को इन्वाइट किया, नंबर वन रीजन। ऊपर गया, पुल बैक पे फिर से सेलर्स को इन्वाइट किया, इस तरह के दो बड़े बड़े रेड कैंडल्स बना के, लेकिन मार्केट यहाँ पे भी नीचे नहीं जा पाया, राइट। तो मार्केट सुबह से लेके कितने बजे तक, ऑलमोस्ट एक बजे तक क्या कर रहा है, खुद सोचिए। नीचे जाने की तरह बता रहा है लेकिन नहीं जा पा रहा है, नीचे जाने की तरह बता रहा है, नी-, नहीं जा पा रहा है, कंटिन्यू मार्केट नीचे जाने की तरफ बता तो रहा है लेकिन नहीं जा पा रहा है। आधे लोग वेट कर रहे होंगे, सेल कर देते हैं और यहाँ तक का टारगेट ले लेंगे। हमेशा मार्केट की नेचर को याद कर लो, एग्जैक्ट सपोर्ट यहाँ पे है तो मार्केट उससे पहले ही रिवर्स हो जाएगा। अगर आपने सेल किया और आप अगर सोच रहे हो कि, अ, इस सपोर्ट पे आप लोग बाय करेंगे, तो इस सपोर्ट पे अगर एग्जैक्ट सपोर्ट पे आता तो क्या करता मार्केट, आपको ट्रैप कर देता, राइट। अब wait for market to prove then enter on pull back, या फिर जो ट्रेंड वाइज Trap Setup है उसकी अपन बात करेंगे। ये क्या है, एक रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे क्या था, एक रेजिस्टेंस जोन था, राइट। यहाँ पे भी थोड़ा सा नजदीक आके रेजिस्टेंस लिया। अब मुझे बताओ इस एग्जैक्ट रेजिस्टेंस जोन पे जब मार्केट आ चुका था तो मार्केट किसको इन्वाइट करेगा, रेजिस्टेंस पे इन्वाइट करेगा। अब रेजिस्टेंस पे जब मार्केट आपको इन्वाइट करेगा तो आपको कौन सी स्ट्रैटेजी यूज करनी है, एक तो ठीक है MASTERCOURSE वाली स्ट्रैटेजी, वो थोड़ी सी उसमें ज़्यादा डिटेल्स होता है, लेकिन कल मैंने एक यूट्यूब पे अपलोड की थी strategy, momentum tradingstrategy for option buyers. उसमें क्या बताया हुआ था, उसमें आपको सिंपली मैंने बताया हुआ था कि किस तरीके से मार्केट जब भी एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे आता है और एक डोजी या फिर एक रिजेक्शन या फिर सेलर्स को इन्वाइट करने वाली कैंडल अगर यहाँ पे मार्केट बनाता है और बाय चांस अगर मार्केट ट्रेंड कंटिन्यूएशन साइड जाता है तो यहाँ पे आपकी एक एंट्री बन सकती है। तो ये हो गई एक safer entry, wait for market to prove then enter on pull back वाली एंट्री, ठीक है। रीजन आपको सिंपली बता दिया था। आज अगर बाई साइड का ट्रेड अगर आप पकड़ते हो तो आपको उसको छोड़ना नहीं है, आपको उसको एंड तक लेके जाना है। रीजन यही था क्योंकि एक हर रोज तो मार्केट ऐसा करता नहीं, राइट, कि भाई आज अगर यहाँ पे मार्केट निकला तो कंटिन्यू ही होता रहेगा। ऐसा मार्केट हर रोज करता है क्या? नहीं करता है। इसीलिए आपको किस क्या निकालना है, आपको निकालनी है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी निकालोगे, उसी के बाद आप लोग प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे अगर आपने ट्रेड पकड़ा है तो उसको होल्ड कर रहा है। तो बहुत लोगों को क्वेश्चन होता है ना कि कैसे होल्ड करे, कैसे होल्ड करे, कैसे होल्ड करे, तो प्रोबेबिलिटी वाइज होल्ड करो। और फिर डेली क्या करना है, कि डेली इसको एक्सपेक्ट करेंगे? नहीं, डेली आप क्या एक्सपेक्ट करोगे, daily one is to two strictly. और जब आपको आपका मन कहता है, आपकी प्रोबेबिलिटी कहती है, आपका रीजंस कहते हैं, उसके बाद फिर आप इस तरीके के मूव्स में होल्डिंग कर सकते हो वन इज टू टू से ज़्यादा, वो भी एंट्री पे एसएल को ट्रेल करने के बाद। I hope आप लोगों को, जितने भी लोग अपने टेलीग्राम मेंबर्स हैं उनको फ्री अपडेट से बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ होगा। और इस वीडियो में जब मैंने आपको रीजंस बताया कि कैसे सारा मार्केट प्रोबेबिलिटी पे चलता है, उन रीजंस को आप लाइफ टाइम यूज़ कर सकते हो, उन रीजंस को आप कंसेप्ट्स को डेली मार्केट में अप्लाई कर सकते हो। तो सिंपल चीज़ें काम करती है स्टॉक मार्केट में। अगर आपको कोई भी और जानकारी चाहिए तो आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो, आपकी क्वेरी हर तरीके से सॉल्व कर दी जाएगी, चाहे आपने कोर्स लिया हो चाहे आपने कोर्स नहीं लिया हो, हर किसी को रिप्लाई मिलेगा। Thank you so much for watching this video. I see you in the next video. Thank you.